Welcome back दोस्तों, somnath photography चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे Photoshop C C two thousand twenty में एक बहुत ही बढ़िया सा फीचर्स आया है जिसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। उसके मदद से आप लोग बहुत ही आसानी से बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं बिना कोई रुकावट। ओके फ्रेंड्स, लेकिन वो बैकग्राउंड आपका ब्लर होना चाहिए या फिर सेम कलर का होना चाहिए। ओके, तो चलिए देख लेते हैं। तो ये देख सकते हैं हम लोग Photoshop C C twenty twenty open कर लिए। मैं इसका वर्जन आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, twenty one point zero zero release. Okay friends, तो मैं एक फ़ोटो यहाँ पे लेके आ रहा हूँ। जैसे मैं यहाँ पे मान लीजिए ये वाला फ़ोटो मैं यहाँ पे लेके आ रहा हूँ, ठीक है, या फिर आप ओपन करके यहाँ पे लेके आ सकते हैं, किसी भी तरह से आप फ़ोटो ला सकते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, सिंपली आपको लेयर पैनल को ओपन करना है। देखिए यहाँ पे लेयर पैनल है, ठीक है, ये लेयर पैनल आ गया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका एक लॉक का बटन है, इसको अब एक बार क्लिक करिए, ठीक है, एक बार क्लिक करेंगे तो ये लॉक हट जाएगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको एडजस्टमेंट आइकन में आना है। यहाँ पे जाने के बाद आप सिंपली यहाँ पे ग्रेडियंट फिल्टर ऐड कर सकते हैं, या फिर आप कोई भी सॉलिड कलर बैकग्राउंड भी दे सकते हैं, या फिर आप कोई भी दूसरा बैकग्राउंड जहाँ पे आपका स्टोरेज है वो आप लाके इसके नीचे आपको रखना है। मैं फिलहाल आपको ग्रेडियंट फिल्टर ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं ये वाला फिल्टर ऐड कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं स्टाइल को रेडियल कर देता हूँ। ओके, उसके बाद मैं इसको ओके कर दिया और ये जो ग्रेडियंट फिल्टर है इसको सिंपली हमको नीचे लाना है, ठीक है, तो नीचे आ गया तो ये दिखाई नहीं दे रहा। अब सिंपली आपको क्या करना है, ये जो लेयर वन है, मतलब ये जो फोटो है इसको सिलेक्ट रखते हुए आपको सिंपली प्रॉपर्टी पैनल जो है उसको ओपन करना है। अगर आपको यहाँ पे प्रॉपर्टी पैनल दिखाई नहीं दे रहा, जैसे ये वाला प्रॉपर्टी पैनल है ये आपका अगर शो नहीं कर रहा है तो सिंपली आप विंडो में जाएंगे। विंडो में जाके यहाँ पे देखिए प्रॉपर्टीज बोल के लिखा है, इसको आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो मेरा फिलहाल यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो मैं सिंपली आप इसको क्लिक करने वाला हूँ। तो उससे पहले आपको याद रखना होगा फोटो को आपको सिलेक्ट रखना है, ठीक है। उसके बाद इसको सिलेक्ट कर लीजिए। करने के बाद यहाँ पे देखिए new features ऐड हो चुका है, क्विक एक्शन, ठीक है। यहाँ पे देखिए रिमूव बैकग्राउंड, इसका जो भी बैकग्राउंड है ये ऑटोमेटिकली रिमूव करके दे देगा आपको। सिंपली आप यहाँ पे सिलेक्ट इसको क्लिक कर लीजिए रिमूव बैकग्राउंड, और क्लिक करने के साथ साथ थोड़ी देर आप वेट कीजिए, ये प्रोसेसिंग हो रहा है। प्रोसेसिंग होने के बाद ये ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड को कट आउट करके आपको दे देगा और पीछे का जो बैकग्राउंड है वो विजिबल हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये बहुत ही आसानी से आपका बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। आप इसको कहीं पे भी मूव कर सकते हैं, है ना मज़ेदार। तो इसी तरह से आपको करना है।
जैसे मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, मैं दूसरा एक इमेज ले लेता हूँ, जैसे ये वाला इमेज, ठीक है। तो ये वाला इमेज थोड़ा सा ब्लरी है, जैसे आपको दिखाई दे रहा है, मैंने पहले भी कहा ब्लर बैकग्राउंड होगा, कोई भी कलर हो इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन ब्लर बैकग्राउंड थोड़ा सा होना चाहिए, ठीक है। उस अगर ब्लर ब्लर बैकग्राउंड आपका होगा तो उसी वक्त आपका बैकग्राउंड रिमूव हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग फोटो यहाँ पे लेके आए, फिर से हम लोग लेयर पैनल को ओपन कर लेंगे और यहाँ पे देखिए लॉक का बटन है, इसको क्लिक कर देंगे। क्लिक कर देंगे, इसका लॉक ऑलरेडी खुल जाएगा, या फिर आप क्लिक मत कीजिए, इसको आप एक कॉपी कर लीजिए, ठीक है। कॉपी करने के बाद नीचे वाला जो लेयर है इसको सिलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पे बैकग्राउंड देना है। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे दूसरा एक बैकग्राउंड देना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, प्लेस में जाऊँगा, प्लेस में जाके मेरा जो बैकग्राउंड है मैं वहाँ पे वो वाला बैकग्राउंड दे देना चाहता हूँ। तो मैं सिंपली यहाँ पे मेरा यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे आपका बैकग्राउंड है। मान लीजिए मुझे नाइट स्काई ओवरले जो बैकग्राउंड, कोई भी आप बैकग्राउंड दे सकते हैं, इससे कोई मतलब नहीं है। मैं एक बैकग्राउंड दे के आपको दिखा देता हूँ कैसे इसका रिजल्ट आएगा। ओके, तो मैं ये नाइट वाला सीन एक दे देता हूँ, तो आप उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या रिजल्ट आ रहा है। तो मैं ये वाला एक बैकग्राउंड प्लेस कर लेता हूँ। प्लेस करने के साथ साथ ये ऑटोमेटिकली प्लेस हो जाएगा। उसके बाद इसको आप थोड़ा सा छोटा कर लीजिए और इसको ऑल्ट की मदद से आप बड़ा करके फिल, मतलब इस ये जो कैनवास है इसको फिल कर लीजिए। उसके बाद इसको ओके कर लीजिए। ओके करने के बाद ये जो ऊपर वाला जो बैकग्राउंड है ये दिखाई दे रहा है, इसको सिलेक्ट रखते हुए आपको प्रॉपर्टी में जाना है। जैसे प्रॉपर्टी अगर नहीं मिला तो यहाँ पे आप प्रॉपर्टीज देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो प्रॉपर्टी खुल जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको रिमूव बैकग्राउंड को क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ साथ ऑटोमेटिकली ये काम होना चालू हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं, थोड़ी देर आप वेट कीजिए, आपको दिखाई देगा। तो ये देख सकते हैं बहुत ही आसानी से आपका बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। और ये देखें कहीं पे भी आप मूव कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप लोगों को करना है। लेकिन याद रहे जो मल्टी कलर का जो बैकग्राउंड है वो आपका हमेशा ब्लर होना चाहिए, और प्लेन कलर का बैकग्राउंड होगा तो ये आराम से कटआउट करके दे देता है। ओके फ्रेंड्स, और हाँ दोस्तों, जिसके पास Photoshop C C twenty twenty नहीं है, अब फिलहाल उन लोगों को नहीं मिला है, तो उन लोगों के लिए भी मैं एक चीज़ लेकर आया हूँ, उन लोगों को भी निराश नहीं करना चाहता हूँ। तो उन लोगों के लिए बैकग्राउंड कटिंग के लिए एक एक्शन मैं बना के दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाकर डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल कर लीजिए, वो आपका हो जाएगा। उसको आप फोटोशॉप सी एस सिक्स के जो वर्जन है उसके ऊपर से आपका काम करेगा। ओके फ्रेंड्स, जैसे मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ, मैं इस फोटोशॉप को ऑफ करके Photoshop C S six open कर लेता हूँ।
तो दोस्तों ये देख सकते हैं Photoshop C S six open हो रहा है, ठीक है। होने के बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ उसके अंदर कैसे आप लोग बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। उसी तरह से जिसका आपका बैकग्राउंड आपका अगर आपका ब्लर हो थोड़ा सा तो भी आपका काम चल जाएगा, लेकिन आपका थोड़ा सा ब्लर होना चाहिए। ब्लर बैकग्राउंड को ये ऑटोमेटिकली सिलेक्ट कर लेता है आराम से। अगर मल्टी कलर होगा, अगर बैकग्राउंड ब्लर नहीं होगा तो ये सिलेक्ट नहीं कर पाएगा, और सिंपल कलर होगा, सिंगल कलर होगा तो ये ऑटोमेटिकली आपका ले लेता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे Photoshop C S six open हो चुका है। तो हम लोग जाएंगे एक्शन में, तो विंडो में जाएंगे। विंडो में देखिए यहाँ पे एक्शन का बटन है, इसको क्लिक कर देंगे तो ये एक्शन आपका ओपन हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, और बीजी चेंज, ठीक है, इसको हम लोग यहाँ पे ला के रख दिए। तो उसके बाद हम लोग यहाँ पे एक बटन मूव कर लेंगे। करने के बाद सिंपली आपको फाइल में जाना है, ओपन में जाना है। जाने के बाद आपका जो भी आपका जो फोटो है आप उसको उठा लीजिए। जैसे मान लीजिए मैं ये वाला फ़ोटो इसके अंदर डाल लेता हूँ, ठीक है। तो ये फ़ोटो आपका इसके अंदर ऑटोमेटिकली ओपन हो चुका है, जैसे हम लोग डाल लिए। उसके बाद हम लोग को क्या करना होगा, सिंपली आप यहाँ पे देखिए मैजिक वन टूल है, आप इसको क्लिक करते हुए और इसका जो टॉलरेंस है ये आप थर्टी टू रखिए। अगर आपका मान लीजिए एक क्लिक करने के साथ साथ ये पूरी तरह से पकड़ नहीं रहा है तो आपको शिफ्ट बटन दबा के क्लिक करके सेव करना होगा, ठीक है, सिलेक्शन करना होगा। सिलेक्शन आप पूरी तरह से कर लीजिए, एकदम फाइन सिलेक्शन नहीं दरकार है। ये हेयर के यहाँ पे फाइन सिलेक्शन नहीं भी होगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये सिलेक्शन होने के बाद सिंपली आप यहाँ पे देखिए बीजी चेंज, इसको आप क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के साथ साथ इस तरह से आपका एक बॉक्स खुल जाएगा। आप सिंपली जो है उसको उसी तरह से रहने दीजिए, या फिर आप फेदर ज़्यादा देना चाहते हैं तो वन पॉइंट फाइव, इससे ज़्यादा आप मत दीजिए। और इसको ओके कर लीजिए। ओके करने के साथ साथ ये कंटिन्यू पूछेगा, इसको क्लिक कर लीजिए। और बैकग्राउंड आपको पूछेगा, मतलब बैकग्राउंड कहाँ पे आपका बैकग्राउंड है वो कहाँ से आपको लेना है वो पूछ रहा है। तो फिलहाल हम लोग एक बैकग्राउंड यहाँ पे दे देंगे। जैसे हम लोग इसको क्लिक करेंगे, मान लीजिए मैं यहाँ पे एक स्काई का बैकग्राउंड देना चाहता हूँ, तो सिंपली हम लोग जाएंगे इस टी इसके अंदर और इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर स्काई का ओवरले है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे देखिए स्काई का ओवरले, मैं यहाँ पे कोई भी स्काई यहाँ पे दे दूंगा। जैसे मान लीजिए ये वाला स्काई मैं देना चाहता हूँ, इसको क्लिक करके ओपन कर लेंगे। ओपन करने के साथ साथ ये ऑटोमेटिकली स्काई यहाँ पे सेट हो जाएगा। और इसको आप छोटा करके, स्काई इसका थोड़ा सा बड़ा है, इसको आप छोटा करके इसको फिट कर लीजिए। फिट करके अब इसको एंटर कर दीजिए, ठीक है। एंटर करने के बाद थोड़ी देर वेट कीजिए, ये ऑटोमेटिकली पूछेगा। यहाँ पे देखिए ब्लर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको कितना ब्लर रखना है ये आपको पूछ रहा है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट टेन रहता है, तो आपको टेन नहीं देना, अगर देना चाहते हो तो दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बैकग्राउंड ब्लर भी ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे फिलहाल टू रख रहा हूँ और उसके बाद इसको ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद ये ऑटोमेटिकली काम होना चालू हो जाएगा। होने के बाद आप देखिए थोड़ी देर में एक चीज़ आएगा, देखिए यहाँ पे एक चीज़ आ चुका है। जैसे हम लोग यहाँ पे देखिए एक ब्रास ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो चुका है। तो इसके ऊपर देखिए यहाँ पे देखिए हेयर की यहाँ पे देखिए थोड़ा सा कटआउट ठीक ठाक नहीं लग रहा है, तो आपको सिंपली इसके ऊपर ड्रॉ करना है, ठीक है। सिंपली आपको इसके ऊपर ड्रॉ करना है, ये पीछे का जो कलर है ये हट जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप लोगों को करना है। मेक श्योर ये ऑपेसिटी हंड्रेड और फ्लो हंड्रेड होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देखिए background B G change colour, background का कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बैकग्राउंड का कलर चेंज करने के लिए आप सिंपली ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद एक बॉक्स खुल जाएगा, आप यहाँ से बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको हम ओके कर लेते हैं। बीजी लाइट, ठीक है, लाइट यहाँ पे देखिए ज़्यादा अगर लाइट लग रहा है तो आपको इसको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसको ओके कर लीजिए। ओके करने के बाद इसको थोड़ा सा डाउन कर लीजिए, तो ये बैकग्राउंड आपका अच्छी तरह से दिखाई देगा, ठीक है। अगर डार्क आपका बैकग्राउंड रहेगा तो आप लाइट कर दीजिए, अगर लाइट बैकग्राउंड रहेगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे डार्क कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद इसको ओके कर लीजिए। तो सिंपल इस तरह से आपको करना है, है ना मज़ेदार चीज़ दोस्तों। तो ये मैं फोटोशॉप सी एस सिक्स इसके अंदर किया हूँ, और तो आप इसको फोटोशॉप सी एस सिक्स में कर सकते हैं या फिर आप Photoshop C C two thousand fourteen में भी कर सकते हैं। मतलब सिक्सटीन सेवनटीन एटीन तक ये काम करेगा। इस तरह से आप लोगों को करना है। और ये वाला एक्शन हम लोग फोटोशॉप सी एस थ्री में भी देखेंगे। अगर फोटोशॉप सी एस थ्री में मैं दूसरा एक एक्शन बना के रखा हूँ, सेम एक्शन, वो फोटोशॉप सी एस थ्री जो यूज़र है उन लोगों के लिए, तो उन लोगों के लिए भी मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। जो Photoshop C S C S three है आपको उसी का डाउनलोड करना है, और जिसके पास फोटोशॉप सी एस सिक्स है आपको उसी का डाउनलोड करना है, ठीक है। मैं मेंशन कर दूंगा, आप जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे फिलहाल इसको बंद कर देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं फोटोशॉप सी एस थ्री हम लोग का ओपन हो रहा है, ठीक है। तो ये फोटोशॉप सी एस थ्री हम लोग का ओपन हो चुका है। तो इसके अंदर हम लोगों को एक्शन डालना है। तो एक्शन डालने के लिए मैंने एक्शन पैनल खोल लिया, ठीक है। खोलने के बाद मैं यहाँ पे जो भी है मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, ठीक है, क्लियर ऑल कर देता हूँ। करने के बाद सिंपली आप विंडो में जाएंगे, एक्शन का बटन यहाँ पे देखिए क्लिक करेंगे तो एक्शन आ जाएगा, ठीक है। तो एक्शन आ चुका है, यहाँ पे देखिए डॉट है, इसको क्लिक करेंगे, लोड एक्शन में क्लिक करेंगे। करने के बाद सिंपली आप डेस्कटॉप में जाएंगे तो ये वाला जो मैं बनाया है, ये जो एस पी वर्जन वन है, ये फोटोशॉप सी एस थ्री के लिए है, तो इसको आप लोड कर लीजिए। लोड करने के बाद सिंपली आप फोटो एक ओपन कर लीजिए। जैसे मान लीजिए मैं ये वाला फोटो ओपन कर लेता हूँ।
ठीक है, ये वाला फोटो ओपन हो चुका है। तो हम लोग सिंपली यहाँ पे जाएंगे क्विक सिलेक्शन टूल। आपको जो सिलेक्शन अच्छा लगे वही सिलेक्शन टूल से आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ब्रश साइज को, और इसके ऊपर ड्रॉ कर लेता हूँ। ठीक है, इसके ऊपर ड्रॉ करने के साथ साथ आप यहाँ पे देखिए थोड़ा सा जो हेयर का पार्ट है इसके ऊपर थोड़ा सा बाहर में ले लेंगे। ओके, तो ये पूरी तरह से सिलेक्शन हो चुका है। और सिंपली आप इसको यहाँ पे जाके इसको भी बटन मोड कर लीजिए। देखिए ये बटन है, इसको क्लिक कर लेंगे तो बटन मोड आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैजिक बीजी चेंज, मतलब मैजिक बैकग्राउंड चेंज। ठीक है, इसको रेड वाला को क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली वही सेम चीज़ पूछेगा। ये ऑटोमेटिकली आपका जो बैकग्राउंड मांगेगा, मतलब स्काई को मांगेगा। आप बैकग्राउंड भी दे सकते हैं, जो आपका फोटो होगा उसी तरह से आप लोग यूज़ कीजिए। मैं यहाँ पे स्काई देना चाहता हूँ तो यहाँ पे स्काई होगा। अगर आप बैकग्राउंड देना चाहते हैं तो बैकग्राउंड आप दे सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को करना है। मैं सिंपली यहाँ पे कोई भी एक बैकग्राउंड दे देता हूँ, जैसे मैं ये वाला बैकग्राउंड दे देता हूँ, ये वाला स्काई दे देता हूँ। ठीक है, और ये स्काई ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे सेट करना है, कहाँ पे आपको सेट करना है। ठीक है, ये दिखा रहा है। उसके बाद आपको इसको थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ और इसको एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के साथ साथ ये ऑटोमेटिकली काम इसका हो जाएगा। होने के बाद आप सिंपली इसको जूम कीजिए। जूम करने के बाद आप यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा सा छोटा कर लीजिए। छोटा करने के बाद आप सिंपली इसको ड्रॉ करेंगे तो ये यहाँ पे देखिए नहीं आ रहा है। कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम आता है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली ये जो फोरग्राउंड कलर है आपको सिंपली बैकग्राउंड में ये फोरग्राउंड कलर में आपको ब्लैक देना है। ठीक है, ब्लैक दे देंगे तो ये ऑटोमेटिकली ब्लैक हो जाएगा। ये किसी किसी फोटोशॉप में ये प्रॉब्लम आता है। जैसे यहाँ पे ब्लैक जब भी मैंने दे दिया तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली ये रिमूव हो रहा है। ठीक है, ये एज का पार्ट जो दिखाई दे रहा है इसको आप रिमूव कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप लोगों को यूज़ करना है। और मान लीजिए बैकग्राउंड चेंज करना है, ठीक है, तो इसको क्लिक करेंगे तो आपको दूसरा बैकग्राउंड देना है। तो आप यहाँ पे जाएंगे, मान लीजिए ये वाला बैकग्राउंड दे देता हूँ, तो इसको हम लोग सेट कर देंगे। सिंपली उसी तरह से आएगा। आप यहाँ पे मैं यहाँ पे टू दे देता हूँ, थ्री दे देता हूँ और इसको ओके कर लेता हूँ। और सिंपली आप यहाँ पे जाके इसको एंटर कर दीजिए। एंटर करने के साथ साथ ये ऑटोमेटिकली आपका बैकग्राउंड चेंज करके दे देगा। ये देख सकते हैं दूसरा एक बैकग्राउंड यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को करना है। और यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड कलर चेंज, ठीक है, इसको क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली एक विंडो पॉपअप ओपन होगा, तो इसको आप क्लिक कर लीजिए। और यहाँ पे देखिए कलर चेंज आप कर सकते हैं, यहाँ से कोई भी कलर आप दे सकते हैं। ठीक है, तो देखिए आप इसको ओके कर लीजिए और इसको फिर से कंटिन्यू कर दीजिए। कंटिन्यू करने के बाद लेयर में आ जाइए। लेयर में आने के बाद आप सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से आपका बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली ओपन हो चुका है। ठीक है, ये आपका बैकग्राउंड है।
इसको कंट्रोल टी दबा के आप इधर उधर मूव भी कर सकते हैं, इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए। ओके फ्रेंड्स, तो I think आप लोगों को समझ में आ चुका है कैसे आप लोगों को यूज़ करना है। मैं Photoshop C C twenty twenty से लेके फोटोशॉप सी एस थ्री तक आपको दिखा दिया कैसे आपको यूज़ करना है। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह से इस तरह का लेटेस्ट वीडियो मैं हमेशा लाता रहता हूँ। और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। तो दोस्तों twenty twenty Photoshop C C twenty twenty का फीचर्स आपको अच्छा लगा या फिर मेरा ये जो एक्शन है ये आपको अच्छा लगा, कौन सा चीज़ आपको अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।